नमस्कार दोस्तों, सुअर पालने से कैसे आप चुटकियों भर में करोड़पति बन सकते हैं, वो भी बड़े ही आसानी से। अगर आपके पास कम पैसा है फिर भी इस काम को बहुत ही अच्छी तरीके से शुरू किया जा सकता है। कम लागत लगाकर बड़ा मुनाफा कमाया जा सकता है। अगर आप सुअर पालन करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को आपको पूरा देखना पड़ेगा और सब्सक्राइब जरूर करें और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, आखिर काम काम होता है। आपको बता दें, व्यावसायिक तौर पर सुअर पालन एक बहुत ही फायदेमंद बिजनेस है। कम लागत में और मोटी कमाई में ये एक सस्ते का सौदा है। पहले समय में लोग सुअर पालन को बहुत ही गंदा मानते थे, लेकिन आज दिन ब दिन लोग प्रोफेशनल होते जा रहे हैं और सुअर पालन बड़ी जोरों शोरों से कर रहे हैं। ऐसे में लाखों करोड़ों रुपए की मोटी कमाई लोग कर रहे हैं। तो ऐसे में जानते हैं सुअर पालन करने में हमें क्या-क्या चाहिए और किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, नंबर वन, सुअर की प्रजनन क्षमता काफी अधिक होती है। ये एक साल में दो से तीन बार बच्चे देती है और एक बार में आठ से बारह बच्चे देती है। दोस्तों, नंबर टू, एक मादा आठ नौ महीने में बच्चे देना शुरू कर देती है। इस काम को शुरू करने में खर्चा बहुत ही कम होता है। ये काम आप मात्र बीस हजार से पचास हजार तक में शुरू कर सकते हैं। पचास हजार की लागत में शुरू होने पर एक से दो साल में पचास हजार पर मंथ महीना कमाया जा सकता है। अब आप लाखों लगाकर गुणा कर सकते हैं। दोस्तों, नंबर थ्री, सुअर लगभग हर प्रकार का खाना खा सकते हैं। एक सुअर सात से नौ महीने में मांस के लिए तैयार हो जाता है। इस उम्र में इसका वजन सत्तर से सौ किलो तक का हो जाता है। अगर आप एक नर और मादा से ये बिजनेस शुरू करें तो लगभग सोलह हजार का खर्चा आएगा और आप इस मादा की मदद से दो तीन साल में लगभग पचास से अस्सी सुअर कर सकते हैं। तो हुआ ना सस्ते का सौदा। ऐसे में आप अगर लाखों रुपए लगाते हैं तो दो साल में आप पर मंथ लाखों रुपए कमा सकते हैं और सुअर की संख्या भी बढ़ा सकते हैं। ऐसे में आप करोड़ों रुपए भी कमा सकते हैं। बस आपको दिमाग लगाने की जरूरत है।
दोस्तों नंबर फोर, पर्याप्त मात्रा में जगह होना। 20 से अस्सी हजार कमाने के लिए लगभग 100 से 300 गज का प्लाट होना चाहिए। वहीं बड़े व्यवसाय के लिए और 80 से लाखों रुपए की कमाई के लिए तकरीबन 300 से 700 गज का प्लाट होना चाहिए। ये जगह सुअर पालन के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। दोस्तों नंबर फाइव, सुअर क्या खाता है और क्या पीता है। पर्याप्त मात्रा में स्वच्छ और ताजा पानी उपलब्ध होना चाहिए। शांत एरिया होना चाहिए। कोशिश करें कि ग्रामीण इलाकों में जमीन लें और ये काम शुरू करें। वाहनों के आने जाने के लिए अच्छी सड़क होनी चाहिए ताकि माल इधर का उधर किया जा सके। वहीं पशु चिकित्सालय नजदीक होना चाहिए। दोस्तों जरूरी जानकारी, जिसने की शर्म उसके फूटे करम। इसके पालन से हर कोई बन गया करोड़पति। वहीं बिना जानकारी के सुअर कभी ना पालें, बर्बाद हो जाओगे। सुअर की अच्छी देखभाल करें। एक बाड़े में जरूरत से ज्यादा सुअर ना रखें, बीमारी हो सकती है। सुअर पालन हमेशा स्वच्छ रखें। सुअर का बाड़ा हमेशा चेक करते रहें। गलत होने पर तुरंत एक्शन लें। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you दोस्तों।